नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, हम बाजार में जाते हैं और कुछ भी खरीद करके ले आते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। और खरीद कर ऐसे नहीं लाते हैं हम, किसी न किसी वस्तु का, किसी न किसी उत्पाद का, किसी न किसी प्रोडक्ट का विज्ञापन देखते हैं और विज्ञापन देख करके इतना आकर्षित हो जाते हैं कि हम खींचे चले जाते हैं और उसको खरीद लेते हैं, और कुछ समय पश्चात वो वस्तु हमारे लिए उपयोगी ही नहीं रहती है। जी हाँ, इसी भाव को व्यक्त करने वाले पाठ की बात हम आज कर रहे हैं। कक्षा नौ Hindi क्षितिज के upbhoktavad की संस्कृति के बारे में आज हम अध्ययन करने वाले हैं। उससे पहले हम चर्चा करेंगे लेखक श्यामाचरण जी दुबे के बारे में। आइए बात करते हैं श्यामाचरण जी दुबे के बारे में। श्यामाचरण दुबे का जन्म 1922 में मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड में हुआ और उन्होंने नागपुर विश्वविद्यालय से मानव विज्ञान में पीएचडी की उपाधि प्राप्त की। वे भारत के अग्रणी समाज वैज्ञानिक रहे हुए हैं, अर्थात उन्होंने समाज को जाना, परखा और उसके विषय में काफी कुछ लिखा है। आगे बात करते हैं उनके जीवन के बारे में। उनका देहांत उन्नीस सौ छियानवे में हुआ। उनकी रचनाओं के बारे में बात करें तो मानव और संस्कृति, परंपरा और इतिहास बोध, संस्कृति और शिक्षा, समाज और भविष्य, भारतीय ग्राम, संक्रमण की पीड़ा, विकास का समाजशास्त्र, समय और संस्कृति Hindi में उनकी प्रमुख पुस्तकें हैं, इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। प्रोफेसर दुबे ने विभिन्न विश्वविद्यालयों में अध्यापन किया, अर्थात अनेकों कई विश्वविद्यालयों में उन्होंने अध्यापन का कार्य, अर्थात विद्यार्थियों को शिक्षा प्रदान करने का कार्य भी किया है तथा अनेक संस्थानों में प्रमुख पदों पर रहे हैं। जीवन, समाज और संस्कृति के ज्वलंत विषयों पर उनके विश्लेषण और तथा उनकी स्थापनाएं उल्लेखनीय हैं। विभिन्न विषयों पर उन्होंने, ज्वलंत मुद्दों पर उन्होंने लिखा है। भारत की जनजातियां और ग्रामीण समुदायों पर केंद्रित उनके लेखों ने, उन्होंने जो लेख लिखे हैं, उन्होंने वृहद समुदाय का ध्यान आकर्षित किया है, अर्थात वृहद बहुत बड़े समुदाय का, समाज का ध्यान आकर्षित किया है अपनी ओर। वे जटिल विचारों को तार्किक विश्लेषण के साथ सहज भाषा में प्रस्तुत करते थे, यानी जो मुश्किल विचार होते थे उनको तर्क के साथ में प्रस्तुत करके अपनी बात को प्रकट कर देते थे। जानते हैं यहां संकलित पाठ के बारे में। Upbhoktavad की संस्कृति निबंध जो है बाजार की गिरफ्त में आ रहे समाज की वास्तविकता को प्रस्तुत करता है। जी हाँ, इस निबंध में बताया गया है कि किस प्रकार एक मनुष्य, किस प्रकार हमारा समाज बाजार की गिरफ्त में आ चुका है।
कहा है आगे कि लेखक का मानना है कि हम विज्ञापन की चमक दमक के कारण वस्तुओं के पीछे भाग रहे हैं और हमारी निगाह गुणवत्ता पर नहीं होती, यानी हम चीजों की क्वालिटी पर ध्यान नहीं देते हैं, हम विज्ञापन के कारण उसकी ओर आकर्षित हो जाते हैं। पाठ के विषय में और कहा गया है कि संपन्न और अभिजन वर्ग द्वारा प्रदर्शन पूर्ण जीवन शैली अपनाई जा रही है, यानी जो लोग संपन्न हैं, रुपए पैसे की जिनके पास कोई कमी नहीं है, ऐसे लोग जो है दिखावे वाली संस्कृति अपनाते हैं, अर्थात लोगों को दिखाते हैं। उसके कारण क्या प्रभाव पड़ा कि यह सभ्यता के विकास की चिंताजनक बात है। सभ्यता का जो विकास है वो गलत दिशा में जा रहा है और जिससे, जिसे उपभोक्तावाद ने परोसा है। और इस संस्कृति को किसने परोसा है? उपभोक्तावाद ने। उपभोक्तावाद क्या है? किसी वस्तु का उपभोग करना उपभोक्तावाद कहलाता है। कंपनीज क्या करती हैं? कंपनीज कोई भी प्रोडक्ट, कोई भी वस्तु का निर्माण करती है और निर्माण करके विज्ञापन के द्वारा उसका प्रचार प्रसार करती है, जिससे एक इंसान, एक मानव मनुष्य आकर्षित हो जाता है और उसको खरीदने के लिए विवश हो जाता है, उसको खरीदना पड़ता है। तो लेखक की ये बात महत्वपूर्ण है कि जैसे जैसे ये दिखावे की संस्कृति फैलेगी, सामाजिक अशांति और विषमता भी फैलेगी। जी हाँ, यदि इसी प्रकार धनाढ्य लोग धनी होते चले गए, गरीब लोग और गरीब होते चले गए, तो बीच में समाज में ये खाई और गहरी होती चली जाएगी। इसी बात को प्रतिपादित किया है, प्रकट किया है इस निबंध के द्वारा श्यामाचरण जी। चलिए शुरुआत करते हैं इस निबंध की।
To watch the complete video, download the Upbind educational app from Play Store and App Store.